श्रीमती सोनिया गांधी को प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाई जाती है तो उधर उनकी शपथ होगी और इधर मेरा त्यागपत्र होगा। और ये लड़ाई मैं एक भिक्षुणी के तौर पर लड़ूंगी, जिसमें मैं रंगीन वस्त्र उतार कर केवल श्वेत वस्त्र धारण करूंगी, सफ़ेद साड़ी धारण करूंगी, अपने केश कटा दूंगी, जमीन पर सोऊंगी और भुने चने खाऊंगी। ये मेरा कठोर व्रत है।
नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो 2004 का है जिसमें हमारे देश की एक वरिष्ठ नेता अपने विचार सामने रख रही हैं। ये विचार कुछ लोगों को अच्छा लगेगा और कुछ लोगों को बुरा भी लग सकता है, लेकिन इस विचार से एक बात ज़रूर साफ होती है कि उस समय 2004 में हमारे देश की राजनीतिक परिपक्वता किस स्तर पर थी। RISHI SUNAK ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने, ये बात दिवाली को सारी दुनिया में फैल गई। बात फैलते ही दुनिया के पांच देशों ने दावा किया कि rishi हमारे घर का, हमारे देश का बेटा है। rishi इस पद तक पहुँचे तो जाहिर सी बात है कि वे इस पद के लिए बहुत काबिल, बहुत उम्दा इंसान होंगे, लेकिन उन्हें इस पद तक पहुंचाने के लिए ब्रिटेन की उदार और एक परिपक्व राजनीतिक विचारधारा ज़रूर तारीफ़ के काबिल है। अब हम बात करेंगे कि वास्तव में rishi का संबंध दुनिया के कितने और किन किन देशों से है। तो चलिए इस कहानी के पीछे चलते हैं। 1935 की बात है। rishi के दादा रामदास सुनक अविभाजित पंजाब के गुजरांवाला में रह रहे थे। रोजगार की तलाश में रामदास सुनक केन्या चले जाते हैं। केन्या में एक क्लर्क की नौकरी करने लगते हैं। उसके बाद उन्हें एक पुत्र की प्राप्ति होती है जिसका नाम यशवीर रखते हैं। कुछ सालों बाद यशवीर की नौकरी ब्रिटेन के स्वास्थ्य विभाग में लग जाती है। यशवीर की मुलाकात तंजानिया की एक युवती ऊषा से होती है। दोनों मिलकर शादी कर लेते हैं। शादी के बाद ऊषा और यशवीर के तीन बच्चे होते हैं। पहले rishi, दूसरे संजय और तीसरी बेटी राखी होती हैं। कुछ सालों बाद rishi का विवाह भारत के एक व्यापारी और जाने माने बिजनेसमैन इन्फोसिस कंपनी के मालिक के नारायण मूर्ति की बेटी अक्षता नारायण मूर्ति के साथ हो जाता है। इस प्रकार से rishi का संबंध दुनिया के पांच देशों, पहला भारत, दूसरा पाकिस्तान, तीसरा केन्या, चौथा ब्रिटेन और पांचवा तंजानिया के साथ निकल कर आता है। यदि आप भी rishi को अपने आप में भारतवंशी मान रहे हैं तो बहुत हद तक ये बात सच नहीं है, क्योंकि rishi का वास्तव में संबंध दुनिया के पांच देशों में है। rishi ने राजनीति की पढ़ाई की और राजनीति में उम्दा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। हम rishi को बधाई देते हैं और ब्रिटेन की इस परिपक्व राजनीतिक विचारधारा की तारीफ करते हैं। मिलेंगे ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। शुक्रिया।